नमस्कार दोस्तों, मैं हूं सौरभ और आप लोगों को स्वागत है grandleague GURU पे। दोस्तों, जो लोग चैनल पर नए हों चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो। मैं dream 11 रिलेटेड वीडियोस लाता हूं, ज़्यादातर अननोन मैचेस cover करता हूं। ये वीडियो बनाने जा रहे हैं कि how to recover losses definitely on dream 11 and on other some fantasy sport application. तो यहाँ पे होता क्या है, ये वीडियो मैं both I will use Hindi and English both in a single video, so it will be interesting. आज तीन पॉइंट आपको बताने जा रहा हूँ जो कि एक्चुअली बहुत सारे लोग जो हो आईपीएल ख़त्म हो चुका है, बहुत सारे लोग लॉसेज में हो और <clears throat> लॉसेज का रीज़न जान लो और जो गलतियाँ आप लोग करते हो वो गलतियाँ सुधार लो, तो I hope आप लोगों को loss कभी भी नहीं होगा। तो let's start. देखिए, ये चार पॉइंट है जो डिस्कस करने जा रहे हैं, play selective matches and take preparation. And this is the most important thing. I mean, whenever you are playing a particular game, you should uh, need to take some preparation. Preparation means वो मैचेस मैच कैसे खेलने हैं, क्या कॉम्बिनेशन के साथ जाना है, ये सब कुछ। और उसके लिए आपको क्या करने हैं, डिफरेंट आपको प्लेयर स्टैट चाहिए, ग्राउंड रिपोर्ट चाहिए, या क्या कॉम्बिनेशन लोग बना रहे हैं उस हिसाब से जाना चाहिए। अगर आप मेगा खेल रहे हो, मेगा में यूनिक टीम बनानी पड़ती है, तो यूनिक टीम बनाने के लिए चेक करने के लिए एक वीडियो भी मैंने बना के रखी है। देखिए, यहाँ पे आपको सिलेक्टिव मैचेस ही खेलने हैं। आप अगर सारे के सारे मैचेस खेलोगे तो loss तो होने ही है। अभी कुछ दिनों से आईपीएल के बाद से आप लोग देख रहे हो मैं बहुत ही ज़्यादा सिलेक्टिव मैचेस खेल रहा हूँ। दिन में एक या दो टीम आपको टेलीग्राम पे प्रोवाइड कर रहा हूँ, उससे ज़्यादा खेल नहीं रहा हूँ, और जो प्रोवाइड कर रहा हूँ उससे मोस्ट ऑफ द टाइम्स अच्छा ही हो रहा है, क्योंकि सिलेक्टिव मैचेस खेलने से प्रिपरेशन ठीक से होता है, वहाँ पे कंसंट्रेशन ज़्यादा होता है। और जो एक्चुअली सारे दिन में सबसे ज़्यादा चार मैचेस खेलना बढ़िया होता है। मैं चार मैचेस ही अभी खेल रहा हूँ, दो का टीम प्रोवाइड कर देता हूँ, दो खुद खेलता हूँ। अब ये एक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये जब तक आप लोग समझोगे जितनी जल्दी उतना ही बेटर है आपके लिए। ने next is investment, invest as per your budget. ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। देखो, uh, कोई लोग uh, किसी दूसरे की इन्वेस्टमेंट स्ट्रैटेजी फॉलो मत करो, खुद की इन्वेस्टमेंट स्ट्रैटेजी बनाओ। अब वो कैसे, जैसे मेरा बजट है 200 से 300 या 400 रुपये, अभी थोड़ा सा बढ़ा है। इससे पहले मैं एक ही टीम के साथ खेलता था, क्यों? अब देखिए, पहले आप अपना फंड यहाँ से जो है बना लीजिए, उसके बाद आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा इन्वेस्ट कीजिए। आप लोगों का क्या है, आप लोग एक मैच में हारते हो तो दूसरे मैच में उससे ज़्यादा इन्वेस्ट करते हो, उससे ज़्यादा इन्वेस्ट करते हो, तो इसमें प्रॉब्लम क्या होती है वो बताते हैं आप लोगों को। एक खाली बैठा था तो एक स्टूडेंट से एक प्रोग्राम बनाया, तो उस प्रोग्राम के हिसाब से मैं आपको समझा सकता हूँ कि क्या इन्वेस्टमेंट स्ट्रैटेजी लोग गलती करते हैं। <clears throat> बहुत सारे लोग बोलते हैं आज अगर सौ रुपये हार गए कल दो सौ लगाओ, कल दो सौ हार गए तो दो सौ प्लस एक सौ तीन सौ लगाओ, आ, कल तीन सौ प्लस जितने हारे हो उतना लगाओ नेक्स्ट डे। ऐसे अगर आप लोग करोगे तो एक लाख तक रुपया हारने के लिए आपको कितने दिन चाहिए पता है? या आज सौ रुपये लगाए, कल दो सौ रुपये लगाए, तो परसों चार सौ रुपये लगाए, ऐसे अगर डबल करते रहे तो एक लाख रुपया तक हारने के लिए ज़्यादा मैचेस की ज़रूरत नहीं है। तो एक मैं कंप्यूटर साइंस से हूँ तो dream 11 को मैं साइंस से जोड़ के देखने की कोशिश कर रहा था। तो यहाँ पे ये दोनों कॉन्सेप्ट अगर एक साथ काम लगाओगे, मतलब एक में आप पर डे डबल इन्वेस्ट करते रहो रहे इन्वेस्टमेंट को, या एक में आपने क्या किया जितना हारे उतना का इन्वेस्टमेंट किया, जो बहुत सारे एक्सपर्ट आपको बोलेंगे, उसके लिए अगर मानते हैं कि चलो मानते हैं लगातार दस दिन आपका ख़राब गया तो एक लाख रुपए हारने के लिए आपको नौ से दस दिन की ज़रूरत है, ज़्यादा दिन की ज़रूरत नहीं है। नौ से दस दिन भी नहीं है, नौ से एक्चुअली दस मैचेस है। और ये एक्चुअली प्रोग्रामिंग के थ्रू ही कराया करा था मैंने। आप लोग भी जो भी कंप्यूटर साइंस से हो यूज़ कर सकते हो। यहाँ पे देख सकते हो ज़्यादा से ज़्यादा नौ से दस दिन चाहिए। दिन मतलब अगर दिन में एक मैच खेलते हो तो नौ से दस दिन, अगर एक दिन में दस मैच खेले तो एक ही दिन में लाख रुपए तक हार सकते हो। तो इन्वेस्टमेंट स्ट्रैटेजी बढ़िया होनी चाहिए। मैं जब भी लॉसेस, मेरा इन्वेस्टमेंट बजट के हिसाब से मेरा इन्वेस्टमेंट पर डे एक ही तरीके का रहता है, उस हिसाब से मैं खेलता हूँ। अब जाके play right contest, this is another important thing. I mean play right contest means what, आपको करने क्या है, आपको ठीक से खेलने हैं, कॉन्टेस्ट सही से ज्वाइन करने हैं। एग्जाम के पल के तौर के पे दिखाता हूँ, यहाँ पे जितने भी कॉन्टेस्ट है वो कुछ भी एक ये थर्टी वन वाला कभी ठीक है। अब रीज़न बताते हैं, यहाँ पे टॉप थाउजेंड पे आने से आपको दो सौ रुपये मिलेगा, टॉप हंड्रेड पे आने से आपको हज़ार रुपये मिलेगा। तो बहुत बढ़िया कॉन्टेस्ट है, ये आप लोग खेल सकते हो। ये नाइन्टी नाइन रुपीज़ वाला जिनका बजट हाई है वो खेल सकते हैं, क्योंकि तेरह हज़ार में अगर टॉप टेन आ गए तो कुछ अच्छा खासा अमाउंट आप लोग जीत पाओगे अगर सिंगल टीम के साथ खेल रहे हो तो। ये फोर्टी फोर वाला ये दिखाते हैं, यहाँ पे देखो, यहाँ पे टॉप टेन का मैं देखता हूँ, टॉप सिक्स पे आने पर आपको वन नाइन्टी रुपीज़ मिलता है। तो ये घटिया सा एक लीग है, ये खेलने की कोई ज़रूरत नहीं है, मेरे हिसाब से तो नहीं खेलना चाहिए। अगर आपको लगता है कि सही है आप लोग खेलो। यहाँ पे देखो, यहाँ पे आप लोगों ने देखा होगा मैं अभी ये वाला लीग ज़्यादा खेल रहा हूँ, ये थर्टी नाइन रुपीज़ वाला, ये मैं स्मॉल लीग के ऊपर ही मानता हूँ, बहुत सारे लोग इसे मिनी grand league बोलते हैं। यहाँ पे देख सकते हो फर्स्ट आने पे हज़ार रुपये, सेकंड आने पे छः सौ रुपये। तो ये बहुत बढ़िया कॉन्टेस्ट मुझे लगता है, और क्योंकि ये लीग अगर दिन में आप लोग दो तीन आराम से जीत सकते हो अगर चार पाँच मैच खेल रहे हो तो, तो उसमें हज़ार रुपये अगर दिन का तीन हज़ार रुपये आया, अगर बजट मतलब इन्वेस्टमेंट निकाल के हज़ार रुपये हज़ार का अगर इन्वेस्टमेंट रहता है तो फिर भी आपका दो हज़ार का प्रॉफिट। तो बहुत बढ़िया लीग है ये। जो स्मॉल लीग खेलते हो ये थर्टी सिक्स रुपीज़, ये वाला नहीं, एक थर्टी सिक्स रुपीज़ वाला है जो जहाँ पे फर्स्ट आने पे ये थर्टी सिक्स रुपीज़ वाला थर्टी सिक्स स्पॉट का यहाँ पे फर्स्ट आने से तीन सौ रुपये मिलते हैं, तो ये भी काफ़ी बढ़िया है। ऐसे लीग आप लोगों को खेलने हैं, हेड टू हेड तो मैं सजेस्ट नहीं करता, थ्री फोर मेंबर भी मैं ज़्यादा खेलता नहीं हूँ। अगर आपको थ्री फोर मेंबर या स्मॉल लीग grand league मिला के खेलने हैं वो भी सही है। देखिए loss recover करने के लिए सबसे बढ़िया जो मैं आपको टिप देना चाहता हूँ, अगर आपने बीस हज़ार पच्चीस हज़ार या लाख रुपए हारे हो, वो तो एक दिन में नहीं हारे हो, तो अगर आप लोग ये सोच रहे हो कि एक दिन में पूरा पैसा recover कर लोगे तो गलत सोचते हो, ठीक है। आपको इन्वेस्टमेंट स्ट्रैटेजी सही से बनानी है। जैसे कल ही देखा था आप लोगों ने जो आई मीन बाकी दिखाने का कुछ फ़ायदा है नहीं, मैं ज़्यादा इन्वेस्ट नहीं करता इसलिए ज़्यादा loss होने के चांसेस नहीं है। और यहाँ पे देख सकते हो ये आ, ये देखो, ये मैं दो लीग खेल रहा था, एक यहाँ पे फोर्टी रुपीज़ वाला, यहाँ पे एक ही टीम लगाया क्योंकि पता है यहाँ पे एक सिर्फ फर्स्ट आने से फ़ायदा है, सेकंड थर्ड आने से भी फ़ायदा नहीं है, तो ज़्यादा टीम लगा के कोई फ़ायदा नहीं है। इस लीग में मैंने छः टीम लगाई और इसमें से चार रैंक आया थ्री थाउजेंड। तो ये है grand league खेलने का मज़ा। ये लीग काफ़ी बढ़िया है क्योंकि टॉप थ्री मैं टॉप टू पे था, बाद में पीछे चला गया। टॉप थ्री पे आने पे आपको दस हज़ार रुपये मिलेगा और ये दिन में मतलब एक जीता जा सकता है। तो नेक्स्ट ऐसे ही मतलब को जो लीग ज्वाइन कर रहे हो उस ढंग का लीग ज्वाइन करो। ये फोर्टी नाइन रुपीज़ वाला लीग, ये भी बहुत बढ़िया लीग है। देखिए यहाँ पे चालीस पे आने से आपको दो हज़ार रुपये मिल जाएगा, हज़ार पे आने से डेढ़ सौ, तो ये बढ़िया लीग है। तो एक लीग dream 11 वाले अभी जो दे रहे हैं तो बहुत बढ़िया होता है, उसके बाद सारे के सारे जो लीग है गंदे लीग है। तो आप लोग ये स्ट्रेटजी बिल्कुल मतलब ये थॉट अपने दिमाग में बिठा लीजिए कि एक दिन में आपने लाख रुपया नहीं हारा तो लाख रुपया एक दिन में recover नहीं कर पाओगे। recover करने के लिए आप में पेशेंस होना चाहिए, अगर पेशेंस रहा तो डेफिनेटली recover कर पाओगे। नेक्स्ट है डोंट कॉपी पेस्ट. अगर आप किसी की टीम कॉपी कर रहे हो तो डेफिनेटली आप कभी भी loss recover नहीं कर पाओगे, क्योंकि अगर मेगा खेल रहे हो, मेगा में यूनिक टीम चाहिए होती है, वहाँ पे अगर किसी की टीम कॉपी कर लिया तो वो टीम फिर यूनिक रहती नहीं है। अगर आपको लग रहा है कि हाँ सिर्फ कैप्टनसी वाइस कैप्टन चेंज कर देने से आप लोग जीत जाओगे तो वो भी गलत है, ठीक है। जब भी किसी team provider की टीम लगती है तब जाके प्राइस मनी स्प्लिट हो जाता है। और तो ये बात आपको समझना है। और जो team provider है वो भगवान तो है नहीं। सात आठ जैसे मैं जब टीम प्रो, प्रोवाइड करता हूँ, आठ आठ नौ प्लेयर्स जो है ड्रीम टीम के होते हैं, एक आधा चेंजेस आपको करने हैं अगर कुछ बड़ा अमाउंट जीतना चाहते हो तो। तो इन्वेस्टमेंट ऐसे ऐसे लिए loss recover करने की सोचो, लोग आपको बहुत कुछ बोलेंगे, लेकिन मेरे हिसाब से ऐसे सोचो कि हाँ जो पैसा लगा रहे हो वो डबल होना चाहिए। क्योंकि अगर आपने अभी सौ लगाया, दो सौ रुपये मिले, तो फिर दो सौ लगाया चार सौ रुपये मिले, अगर ऐसे आपका पैसा डबल होता रहा तो बहुत ही जल्द आपका जो loss है वो recover हो जाएगा। loss recover करने के लिए पहले loss होने से रोको, और वो कैसे रोक सकते हो आप, वही दो सौ रुपये अगर लगा रहे हो तो दो सौ रुपये में छः टीम लगाओ, थर्टी नाइन रुपीज़ वाला वो लीग खेलो, एक आधा जीत जाओगे एक आधा टीम में, तो loss भी नहीं होगा, फ़ायदा भी रहेगा, और loss ऐसे ही recover होता है और कुछ नहीं। एक कुछ लोग अभी प्रमोशन के चक्कर में बोल रहे हैं कि सेकंड इनिंग खेलो, सेकंड इनिंग खेलो, सेकंड इनिंग का चक्कर आपको बताते हैं, ठीक है। कोई किसी ने नहीं बोला होगा, लेकिन मैं आप लोगों को बता देता हूँ, सेकंड इनिंग पे खेलोगे तो ज़्यादा हारोगे। ये मैं आपको कोई भी चीज़ ऐसे नहीं बोलता, पहले खुद ट्राई करता हूँ उसके बाद आप लोगों को कहता हूँ। सेकंड इनिंग पे अगर आपका दिन ख़राब है ना तो सेकंड इनिंग पे भी हारोगे, जो भी खेलोगे वो हारोगे। कल ही मैंने एक आई मीन खेला था कुछ मैचेस जहाँ पे दस प्लेयर्स मेरे चले थे, फिर भी मैंने नहीं जीता। दस प्लेयर्स आउट ऑफ ग्यारह दस प्लेयर्स मेरे ड्रीम टीम के थे, ठीक है। और शायद आप लोग भरोसा नहीं करोगे तो चलो दिखा भी देते हैं, एक मिनट। ये देखो, ये मिनाज और फतेह सीसी का ये जो टीम सिक्स है ये दिखाते हैं। यहाँ पे देख सकते हो कितने सारे प्लेयर्स मेरे चले हैं, ठीक है। सिर्फ एक प्लेयर नहीं चला और कैप्टन वाइस कैप्टन नहीं चला। दिन ख़राब था तो कैप्टन वाइस कैप्टन नहीं चला, आ, क्योंकि ऐसा होता नहीं है कि मतलब जिस टीम का सबसे ज़्यादा से ज़्यादा प्लेयर हो और उस टीम का कैप्टन चलता नहीं है। एक भी टीम में कैप्टन नहीं चला, ठीक है। एक भी टीम में दस दस प्लेयर्स लगाए मैंने, तब भी आ, आ, मतलब ज़्यादा खास कुछ कर नहीं पाया। तो ये देख के समझ सकते हो कि आ, मतलब ये होता नहीं है नॉर्मली, ये होता नहीं है, लेकिन जब आ, लेकिन हो गया क्योंकि दिन ख़राब था। तो दस प्लेयर्स मैंने लगाए थे, वो भी ड्रीम टीम के, ठीक है, और तब भी मैं हार गया हूँ। आप में से बहुत सारे लोगों ने कल नौ या दस प्लेयर्स लगाए हो, लेकिन दिन अगर ख़राब हो तो ऐसा होता ही है। तो आप लोगों को ये स, ये जो tips मैंने दिए हैं, ये अगर आप लोग सही से फॉलो करोगे तो कभी भी आपका loss नहीं होगा। तो loss recover करने के लिए फिर से एक बार बताते हैं, पहले तो आपको सिलेक्टिव मैचेस खेलने हैं, सारे मैचेस नहीं खेलना है। इन्वेस्ट आपके बजट के अनुसार करो। कोई अगर बीस हज़ार का बजट बोल रहा है इन्वेस्ट करने के लिए, मतलब वो खुद करता है, या दस हज़ार का या दो हज़ार का, वो उसका बजट है, वो उतने का loss सह सकता है, वो कर सकता है, आप कर सकते हो। अगर ये आपको आपका बजट अगर आपको सौ रुपये या दिन में एक मैच खेलने का परमिशन देता है, वही करो और वो ढंग से करो। देन राइट कॉन्टेस्ट, कॉन्टेस्ट सही से ज्वाइन करो। ऐसा कॉन्टेस्ट ज्वाइन करके कोई फ़ायदा नहीं है जहाँ पे टॉप टेन आने पे भी आपको कुछ भी पैसा भी डबल नहीं हो रहा है। ऐसा कॉन्टेस्ट खेलने की कोई ज़रूरत नहीं है। यहाँ पे दिखा भी देते हैं, यहाँ पे ये ये भी तो चलो ठीक है, ये भी सही है शायद, ये वाला नहीं, ये वाला नहीं। तो बहुत सारे कॉन्टेस्ट हैं जो आप लोगों ने देखा ही है। ये फोर्टी फाइव रुपीज़ वाला, ये वाला खेल के कोई फ़ायदा नहीं है, बिल्कुल भी फ़ायदा नहीं है। टॉप टेन आने पर साढ़े तीन सौ, भाई साठ हज़ार लोगों में से टॉप टेन आने पर अगर साढ़े तीन सौ रुपये मिलता है, वैसा मैं नहीं खेलूँगा। यहाँ पे देखो टॉप हंड्रेड पे आने से सिर्फ सौ रुपये आपका पैसा डबल हो रहा है। तो पैसा डबल कराने के लिए ये फोर्टी फाइव रुपीज़ के लिए क्यों खेलूँ भाई, थर्टी नाइन रुपीज़ वाला वो वाला खेलूँ। वहाँ पे, यहाँ पे अगर टॉप हंड्रेड आ जाए गए ना तो वहाँ पे टॉप वन पे आ जाओगे, तो डेफिनेटली वहीं पे खेलना बेटर है। ये वन ट्वेंटी फाइव रुपीज़ का ये भी बहुत घटिया है, वो भी बताते हैं क्यों।
एक सौ पच्चीस रुपये दे के बस टॉप टेन आने पर जो अगर आपका रैंक नौ या दस आया तो आप ढाई सौ रुपये मिलेगा, डबल हो रहा है। तो इतना रिस्क क्यों लूँ, एक सौ पच्चीस में मैं तीन टीम लगा दूँ, वही थर्टी नाइन में इससे ज़्यादा पैसा कमा लूँगा। तो ये आपको सोचने हैं, ठीक है। और last but not the least, don't copy paste, ठीक है। कॉपी पेस्ट करके कोई मेगा लीग नहीं जीतता। ये जितनी जल्दी आप लोग समझ लोगे उतना ही बेहतर है आपके लिए। अगर आप स्मॉल लीग खेल रहे हो अलग बात है, थर्टी नाइन रुपीज़ खेल रहे हो अलग बात है, लेकिन कॉपी पेस्ट पूरी कॉपी पेस्ट करके आप नहीं जीत सकते, grand league या मेगा लीग नहीं जीत सकते। तो ये रहा tips. आई होप वीडियो पसंद आया है। वीडियो अगर पसंद आए तो लाइक कर दो, सब्सक्राइब नहीं किए हो तो सब्सक्राइब कर लो। मैं सही रास्ता दिखाऊंगा, गलत नहीं बोलूँगा। अभी तक गलत रास्ता नहीं दिखाए और गलत नहीं बोलूँगा। तो thank you, keep supporting, keep suggesting, thank you.